तो हाई गाइस वैलकुम बैक टू माई अनाधर ब्लोग तो दोस्तों आज मैं आया हूँ अपने घर से कोसो दूर तो दोस्तों भी बताना चाहता हूँ मैं हमाचल के दर्थी पर आया हूँ जो की बहुत ही सुन्दर होती है और बादियों बली होती है तो दोस्तों अभी मैं कुछ सुन्दरता का नुमूना आपको बताना चाहता हूँ तो यह हमारे पीछे सुमन के पूर दोस्तों देखिए कितने जादाव में लगे हुए हैं दोस्तों आप सभी को तो मालमी है कितने सुन्दर होते हैं यह लेकिन बहुत ज्यादा सुन्दर हो तो दोस्तों अभी मैं जाओंगा शिब मंदिर जो की काठगड में है तो इसका अभी पिताते हैं आपको कैसा है तो अभी चलते हैं दोस्तों उसके पास मिलते हैं थुरिए तो फाइनली दोस्तों हम पहुंच चुके हैं काठगड की पावन धर्ती पर एक दोस्तों भी बताते हैं और इसका महाओ तो जहां का चलते हैं थोड़ा जगूम कर आते हैं को unc हम आपमें अपने जो रावी हुए बाहरे ज़ेर यहां पर दोस्तों विह हम पद्राओ ठीक के में लोक्र चलते हैं थैenges allow przy मार नु еरे बाहर का मुहरु शहका था हूं आपको तो देखिये दोस्तों यहां पर कि निचे बहुती बड़ीया फार्क है यहां पर दो तो वहां पर स्वीमिंग फूल भी है वहां पर दिखाओ यार यहां पर मेरे और ही पास्किया हुआ है कि ना बढ़िया यहां का है बहुती मन शांत हो जाता है यहां पर आपकर तो नीची नीचे के और चबते हैं कि आपव जी गाल दॉम इन पर आएक तो अडेबर डेबराने मुच्छा दखे तुहीं अनको टात अप्वाचियां अंधु पाली है तुहीं जो ही दोसा तुहीं कि डाल तो मुचा देख देख लिग्तालियां ए विए ते चंगार रोके दोदें वाज झाल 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 झाल